यहाँ पे एक बात आपको पता होना चाहिए कि YouTube, Facebook, Instagram किसी भी एप्लीकेशन पे तीन कॉपीराइट या तीन स्ट्राइक आता है तो आपका अकाउंट परमानेंट डिलीट हो जाता है, या आपके अकाउंट पे एक भी कॉपीराइट आता है तो आपका अकाउंट का पूरा रीच डाउन हो जाता है और आपके अकाउंट से कोई भी वीडियो वायरल नहीं होता। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे यह है कि यूट्यूब वीडियो के तो नीचे ही कॉपीराइट या स्ट्राइक आता है तो देखने को मिल जाता है वीडियो के जस्ट नीचे, लेकिन फेसबुक पे इस तरह का कोई भी सिस्टम नहीं है कि आपको वीडियो के नीचे कॉपीराइट या स्ट्राइक देखने को मिले। यही सब के चक्कर में अभी के टाइम में नाइन्टी नाइन परसेंट क्रिएटर के फेसबुक पे कॉपीराइट या copyright strike आया हुआ रहता है और उनको पता नहीं चल पाता है, जिनके वजह से वो लगातार वीडियो को अपलोड करते रहते हैं। लॉन्ग वीडियो हो गया या शॉर्ट वीडियो हो गया, वो वीडियो को अपलोड करते रहते हैं और जब उनका वीडियो वायरल नहीं होता है तो उनको लगता है कि मेरा कंटेंट अच्छा नहीं है, वो बाद में वीडियो अपलोड करना ही छोड़ देते हैं। लेकिन ये सब का सबसे बड़ा रीजन अभी के टाइम में आपके अकाउंट पे या तो copyright strike आया हुआ रहता है या आपके अकाउंट पे कम्युनिटी गाइडलाइन आया हुआ रहता है और आपको कुछ पता नहीं चल पाता है। लेकिन आज के इस वीडियो में Facebook page या प्रोफाइल के कैसे कॉपीराइट या कम्युनिटी गाइडलाइन को चेक किया जाता है, यहाँ पे ये कितने ऑप्शन में होता है, पूरा टूल के साथ इस वीडियो में आपको हम चेक करके बताने वाले। और साथ में अगर आपके अकाउंट में कोई ऑप्शन गलत है तो उसको कैसे सॉल्व करना है पूरा डिटेल्स के साथ इस वीडियो में बताने वाले हैं।
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
तो अब हम प्रोसेस की ओर चलते हैं। तो यहाँ पे हम अपने फ़ोन में फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद सबसे पहले हम Facebook page पे आ जाते हैं, क्योंकि बहुत सारे यूजर Facebook page पे वीडियो अपलोड करते हैं। अगर आपके पास फेसबुक प्रोफाइल है तो जस्ट आपको दो मिनट वेट करना है, उस पर भी अभी हम बताने वाले हैं। तो यहाँ पे पेज में आ जाने के बाद आपको पेज में कहाँ कहाँ पे कॉपीराइट आता है इसको चेक करने के लिए अपने पेज के प्रोफाइल पे क्लिक करना है। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे पेज नेम पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आने के बाद ये पेज के साइड में थ्री डॉट का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद ऊपर ही आपको पेज स्टेटस का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आ जाने के बाद आपको ये देख लेना है कि आपके पेज पे यहाँ पे ग्रीन टिक है या नहीं। अगर यहाँ पे ग्रीन टिक नहीं मिलता है तो आपके पेज पे कम्युनिटी गाइडलाइन आया हुआ और आगे चल के आप अपने पेज को मोनिटाइज नहीं कर पाएंगे। तो ये चीज को यहाँ पे चेक करने के बाद यहाँ पे नीचे जो good news no balance to show का जो ऑप्शन है ये ऑप्शन भी आपके अकाउंट में रहना चाहिए। इतना ही यहाँ पे चेक कर लेने के बाद यहाँ से बैक आना है। तो इसको चेक कर लेने के बाद अब आपको अगला ऑप्शन को चेक करने के लिए फिर से प्रोफाइल पे ही क्लिक करना है। इसके बाद अब यहाँ पे नीचे प्रोफेशनल डैशबोर्ड का जो ऑप्शन है ये वाला ऑप्शन पे अब आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आपको थोड़ा नीचे आना है। जैसे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे monetization, page recommendation, pay out, ad center इस तरह का यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि ये पेज रिकमेंडेशन का जो ऑप्शन है इस पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे ये इस तरह का जो ऑप्शन है ये आपके अकाउंट में भी रहना चाहिए। और ये देख लेने के बाद अब आपको यहाँ पे इसके ही नीचे मोनिटाइजेशन का ऑप्शन आ जाएगा, तो इस पे भी क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये देखना है ऊपर जो नो मोनिटाइजेशन बैलेंस का जो ऑप्शन है ये आपके अकाउंट में रहना चाहिए। अगर यहाँ पे कोई अदर ऑप्शन है तो आपके अकाउंट में जरूर कोई ना कोई प्रॉब्लम है और ये सारे प्रॉब्लम पे हमने वीडियो बनाए हुए हैं, जो वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आगे क्या करना है कि ये नीचे जो दो ऑप्शन है ये ऑप्शन में भी साइड में ग्रीन टिक रहना चाहिए। अगर यहाँ पे किसी भी ऑप्शन में ग्रीन टिक नहीं है तो आपके अकाउंट में जरूर कोई ना कोई प्रॉब्लम है और ये सारे प्रॉब्लम का सॉल्व इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इतना यहाँ पे चेक करने के बाद यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद एक स्टेप और बैक आना है। बैक आने के बाद अब आपको ऊपर मोनिटाइजेशन का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे खासकर ध्यान से समझना है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा टूल आ जाता है जो सभी ऑप्शन को आपको चेक कर लेना है। तो यहाँ पे आने के बाद आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते ही यहाँ पे एड्स ऑन रील का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आने के बाद जैसे आप थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पे इस तरह का ऑप्शन आएगा और इसके साइड में यहाँ पे ग्रीन टिक लगा हुआ रहेगा। तो ये भी आपके अकाउंट में ग्रीन टिक लगा हुआ रहना चाहिए। अगर यहाँ पे ग्रीन टिक नहीं है तो आपके अकाउंट पे कम्युनिटी गाइडलाइन आया हुआ। इतना चेक कर लेने के बाद यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद इसके ही नीचे लाइव एड्स का ऑप्शन आएगा तो इस पे क्लिक करना। और यहाँ पे आने के बाद जैसे आप थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पे इस तरह का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे ये नीचे जो ग्रीन टिक नहीं, इससे आपको कोई लेना देना नहीं है, यहाँ पे इसको नहीं देखना है। यहाँ पे आपको मेन पॉइंट क्या देखना है, you follow Facebook content monetization policy का जो ऑप्शन है इसके साइड में यहाँ पे ग्रीन टिक लगा हुआ रहना चाहिए। अगर ग्रीन टिक नहीं है तो इस पे हमने ऑलरेडी वीडियो बनाए हुए, जो वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वो वीडियो देखकर यहाँ पे आप अपना प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। इसके नीचे जो यहाँ पे ये ग्रीन टिक नहीं है तो यहाँ पे ये खुद से आप ग्रीन टिक कर सकते हैं। यहाँ पे यही बोला जा रहा है कि साठ दिन के अंदर आपको किसी भी वीडियो पे छह सौ मिनट व्यू आ जाना चाहिए। जैसे इतना व्यू आ जाएगा तो यहाँ पे ये ग्रीन टिक लग जाएगा। इसके नीचे जो यहाँ पे ऑप्शन है तो इसमें यही बोला जा रहा है कि आपको पांच लॉन्ग वीडियो को पोस्ट करना है, उसके बाद ये ग्रीन टिक हो जाएगा। इसके नीचे यहाँ पे लाइव आना है, अगर आप तीन बार लाइव आते हैं तो यहाँ पे ये ग्रीन टिक हो जाएगा। तो ये आप पे डिपेंड करता है। बस आपको यहाँ पे ये देख लेने के बाद यहाँ से बैक आ जाना। बैक आने के बाद यहाँ पे नीचे जो इन स्ट्रीम एड का जो ऑप्शन है इसमें भी आपको कभी कभी वही ऑप्शन मिलेगा जो हमने थोड़ी देर पहले बताया है। तो यहाँ पे इतना ही देख लेने के बाद यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब जो हम आगे चेक करने वाले हैं वो पेज और प्रोफाइल दोनों में आपको चेक करना है। अगर आपके पास पेज है तो पेज में चेक करना है, अगर आपके पास प्रोफाइल है तो प्रोफाइल में चेक करना है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए हम प्रोफाइल पे ही आ जाते हैं और यहाँ पे आने के बाद अगला ऑप्शन को चेक करने के लिए अपने प्रोफाइल पे ही क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे नीचे आना है। जैसे आप थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पे हेल्प एंड सपोर्ट का जो ऑप्शन है इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सपोर्ट इनबॉक्स का ऑप्शन आ जाएगा, इस पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आ जाने के बाद ये ऊपर जो दो ऑप्शन है तो इसी में नीचे your alert का जो ऑप्शन है इस पे क्लिक करना है। और यहाँ पे ये देखना है कि आपके वीडियो पे कितने कम्युनिटी गाइडलाइन आया हुआ है, वो सभी वीडियो कमेंट या पोस्ट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे मेरे प्रोफाइल में दो यहाँ पे आया हुआ था जिसको हमने डिलीट कर दिए हैं। अगर यहाँ पे आपके किसी भी पोस्ट पे आया हुआ रहेगा, सिंपल सा आपको उसको डिलीट कर लेना है। जैसे आप डिलीट करेंगे तो आपका प्रॉब्लम तीन महीना के अंदर सॉल्व हो जाएगा। और ये सारे ऑप्शन जो अभी हम बताए हैं उसमें कोई भी प्रॉब्लम मिलता है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने सारे वीडियो का लिंक दे रखे हैं, आपको वो वीडियो देखकर आप अपना प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरह से इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल PRP tech को सब्सक्राइब कर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।